तो चलिए अब बात करते हैं महिलाओं के विषय के बारे में कि महिलाओं का जो विषय है वो नेशनल सिक्योरिटी या देश की आंतरिक सुरक्षा को लेकर किस तरह से अहम रोल प्ले करता है। एनडीए में महिला उम्मीदवारों की एंट्री के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं, उसको बढ़ावा दिया जा रहा है और यहाँ तक कि नेवी में और एयरफोर्स में भी इस चीज़ को प्रोत्साहना दी जा रही है। महिलाओं की इस तरह से भागीदारी जो बढ़ रही है, उनका कहीं ना कहीं उनकी भी रुचि बहुत ज़्यादा बढ़ रही है नेशन को सर्व करने में, देश के लिए अपनी सर्विसेज देने में। तो इसको आप कितना बड़ा शुभ संकेत मानते हैं?
देखिए, भारत में हमेशा से ही जो महिलाएं हैं उनका बहुत इम्पोर्टेंट रोल रहा है और यहाँ पे हमेशा नारियों का सम्मान और नारियां हर क्षेत्र में अपना योगदान देती रही हैं। आप यदि हम मिथक पीरियड से ले लें या रामायण काल से ले लें तो उसमें भी कहेंगे कि कैकेयी जो है दशरथ जी के साथ युद्ध क्षेत्र में ही थी जहाँ पे उनको वरदान मांगने को मिला था।
बिल्कुल। जी।
और उसके अलावा जो later you can say modern और मिडवल पीरियड में ले लें, चांद बीबी हो गई, रानी लक्ष्मीबाई हो गई, and there are so many examples कि उन्होंने पूरी तरह युद्ध क्षेत्र में भाग लिया है ना। और अभी आज के हाल फिलहाल में, और you can say कि अब से हम आज़ादी के टाइम में जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जो रानी लक्ष्मीबाई के नाम से महिलाओं की सेना तैयार की थी, they also fought along with INA, जो they were part of INA. अभी जब हमने ये uh, जो महिलाओं की जो एंट्री शुरुआत की, पहले तो लाइक मेडिकल सर्विसेज में जो महिलाओं की एंट्री थी and they were rising to the rank of even lieutenant general, और उसके बाद से जब डिमांड आनी शुरू हुई तो सर्विसेज में एंट्री हुई। और हाल फिलहाल मैं बता दूं कि अभी 108 महिलाएं जो हैं वो कमांड की पोजीशन पे आई हैं। They have taken over the command of a unit because it was a demand from long time back. Initially they were in short services commission, पहले पाँच साल के लिए, फिर दस साल के लिए, फिर फोर्टीन ईयर्स के लिए, and later on they were given permanent commission. जब परमानेंट कमीशन दिया गया तो क्वेश्चन खड़ा हुआ कि अब इनको कहाँ, how can they serve under their juniors, तो उनको कमांड का टास्क भी दिया गया।
जी।
एंड अभी 108 महिलाएं जो हैं वो भारतीय सेना में कमांड कर रही हैं। उसमें से इंजीनियर्स में है, ऑर्डिनेंस में है, जो एएससी है, जो सर्विसेज कोर है उसमें है। उसके अलावा अभी रिसेंटली आर्मी की ही बात करूं तो आर्टिलरी ने भी अपना जो है ओपन गेट ओपन कर दिया है for the entry of women.
women.
अभी सिर्फ दो मेजर फील्ड बचे हैं जहां पे विमेन एंट्री नहीं है, like infantry and arm force, armoured corps, like जिसमें तो टैंक वगैरह होते हैं, है ना, उनके लिए एंट्री नहीं है क्योंकि उसमें services are bit harsh.
जी।
But I am very sure कि time is not very far away जहां पर वहां भी, क्योंकि अभी लेडीज आ जाएंगी, women will be there, because when you have to become a soldier there is no distinction of gender.
Gender, correct.
You are a soldier and if you prove yourself equal to others, then you are there. So there is no question of uh, like gender disparity. So gender priority is there. Air Force में तो 100% they are flying uh, like uh, uh, all fighters and uh, Sukhoi and है ना जितने भी रफेल वगैरह के लिए सब के लिए they are flying. Even Navy also open their door for almost all services. तो it's a good sign and like हम तो ऐसे ही as it is progressive country, even Pakistan also having women entry in their armed forces, where this you can say Muslim country होते हुए भी, इस्लामिक देश होते हुए भी वहाँ पे यदि uh, भारत में तो obviously, and it's a good sign. And आने वाले समय में I am sure the day will come when women will be commanding the complete army, they will be chief of army staff और chief of air staff.
हम्म। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक सेटिंग द एग्जाम्पल वाली बात इस वक्त भारत में चल रही है महिलाओं के पार्टिसिपेशन को लेकर के डिफेंस सेक्टर में।
So
सोढी सर, ये तो बात रही महिलाओं के पार्टिसिपेशन के बारे में, लेकिन एक जो बहुत बड़ी चुनौती है वो है महिला तस्करी की। आज़ादी के बाद इतने वर्ष, इतने दशक होने के बाद भी इस ये जो मसला है वो लगातार देश में बना हुआ है। सीमा पर ऐसी तमाम घटनाएं भी देखने को मिली हैं कि सोने और ड्रग्स की तस्करी के बदले जो महिलाओं की तस्करी हो रही है, स्मगलिंग हो रही है, वो एक बहुत बड़ा इशू है, एक मेनेस है देश में। और इसका सल्यूशन इतने दशकों में अभी तक क्यों नहीं निकल पाया है?
स्मृति जी देखिए, जब तक गरीबी रहेगी, जब तक एक भी आदमी गरीब रहेगा तो उसके क्राइम की तरफ जाने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। अगर हम विकसित देशों में देखें तो वहां पे क्राइम रेट कम क्यों है? क्योंकि वहां पे गरीबी नहीं है, वहां पे उनकी एक सोशल सिक्योरिटी है, यानी कि इतना डॉलर महीने का वहां के उस देश के हर नागरिक को मिलेगा। हमारे यहाँ पे अभी ऐसा एक फिक्स सोशल सिक्योरिटी का सिस्टम नहीं है जो कि एक डिसेंट अमाउंट हो, जो कि आदमी का है कि मेरा पेट भरा है, अब मेरे को क्राइम करने की जरूरत नहीं। दूसरी चीज है एजुकेशन। जब तक आदमी अनपढ़ होता है या औरत अनपढ़ होती है तो वो एग्जैक्टली एनालाइज नहीं कर पाते हैं कि सही क्या है बुरा क्या है। चंद पैसों के लिए वो ऐसे क्राइम्स करते हैं, जिंदगी भर वो जेल में पड़े रहते हैं। तो अगर हमने इन चीजों को खत्म करना है, 100% तो खत्म नहीं होगा क्योंकि विकसित देशों में भी क्राइम्स होते हैं। अगर हमने उसको रिड्यूस करना है एक कम लेवल पे, तो हमें दो चीजें करनी होगी। हमें गरीबी खत्म करनी होगी, हमें एजुकेशनल लेवल्स और स्टैंडर्ड्स बढ़ाने होंगे। और तभी जब एक आदमी या महिला जब एजुकेटेड होंगे, वो एनालाइज कर पाएंगे कि ये बात सही है या ये कानूनी तौर पे ये गलत है। दूसरी चीज, जैसे मैंने पहले बताया, एक अगर सोशल सिक्योरिटी सिस्टम होगी, जब हम और विकसित होंगे, हमारे देश में और पैसा आएगा, तो हम एक ऑफिशियल सोशल सिक्योरिटी सिस्टम भी हर नागरिक को दे पाएंगे, जैसे विकसित देशों में होता है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम काफी हद तक रिड्यूस होगी। एक और चीज मैं बताना चाहूंगा, कि कई लोग एक अनजाने में एक बार गलती कर देते हैं और उस ट्रैप में फंस जाते हैं। और क्योंकि आपके जो टारगेट ऑडियंस है, अधिकतर आपके जो श्रोता ये शो देख रहे हैं, व्यूअर्स ये शो देख रहे हैं, दर्शक, तो वो यंग वोटर्स हैं, फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं। तो यंग एज में क्या होता है कि किसके बहलाने के चांसेस, किसके फुसलाने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आदमी दूसरे पे इमीडिएटली भरोसा कर लेता है और एक बार उसने कानूनी गलती कर दी, फिर उनके चुंगल में फंस जाता है। तो बहुत जरूरी हो जाता है कि कोई भी अगर इंसान आपसे कुछ ज्यादा प्यार मोहब्बत दिखाए, आपको आपके बारे में कुछ ज्यादा पूछे, आपको कोई ऐसी चीज दे जिसके बारे में आपको कुछ पता ना हो, या बोले कि ये मेरा एक पैकेट यहाँ से ले जाके दूसरे जगह पे दे देना और मैं आपको 500 या 1000 रुपए दूंगा, तो इस लालच में कभी उनको फंसना नहीं चाहिए, क्योंकि एक बार वो अगर फंस गए तो ऐसे दलदल में घुस जाएंगे कि उससे निकल नहीं पाएंगे। उसका निकलने का रास्ता या तो जेल है या फिर मौत है कोई पुलिस एनकाउंटर में। तो बहुत जरूरी हो जाता है कि आदमी दो रोटी कम खा ले, लेकिन ऐसी कार्रवाई में ना फंसे जो उसके लिए जिंदगी भर के लिए दिक्कत पैदा कर सकती है।
और सही कहा आपने सोढ़ी सर कि एजुकेशन बहुत अहम और बहुत एक कैटलिस्ट का रोल इसमें प्ले कर सकता है। इसके साथ साथ जो आपने पॉवर्टी की बात कही, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ लगातार क्रिएट करना और उसको इम्पेटस देना, I think वो भी एक इम्पॉर्टेंट एक एरिया है जिससे खासकर युवाओं को, क्योंकि अनएम्प्लॉयमेंट एक चुनौती है, अनएम्प्लॉयमेंट को अगर एड्रेस किया जाए तो I think काफ़ी हद तक इस पर भी नकेल कसी जा सकती है। सर जी
मैं कुछ कहूँ इसमें, ये it is not only cross border trafficking, within country also the lot of trafficking and lot of kidnappings are taking place.
ji.
इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, हमें थोड़ा सा जो सामाजिक जो मूल्य हैं उनमें बदलाव लाने की आवश्यकता है। Like if you remember और you you must have seen that Umrao Jaan movie, in that that girl was kidnapped by some uh, enemy of his, of her father and then uh, sold at a brothel, and then she want to come back, but family didn't.
hmm Acceptance का प्रॉब्लम है।
Uh, yes, acceptance का problem है.
ji
What's her fault?
Hmm
So that mindset should also be changed and people should be educated and उनको बताना चाहिए कि it's your uh, like uh, uh, like daughter or whosoever she is, and uh, they should.
आप Societal taboo की बात करते हैं कि एक चीज़ को लेकर के एक माइंडसेट अगर बन जाता है तो एक्सेप्टेंस को लेकर के फिर प्रॉब्लम होने लगती है।
Yes, problem होती है,
कई बच्चे जो वापसी करना भी चाहते हैं वो वापसी नहीं कर पाते हैं।
वापसी नहीं नहीं यस
हाइब्रिड मिलिटेंट्स के रूप में भी महिलाओं को आजकल इस्तेमाल करा जा रहा है।
यस।
कितनी बड़ी चुनौती है ये और इसको क्या उपाय है इससे निपटने के लिए?
देखिए, hybrid militancy is it's on now because उसमें नॉट ओनली विमेन, लाइक जो मेल मेंबर्स भी हैं वो भी ऐसे कि they are not active part of the militant organisation, though they are having weapon, they are uh, involved and uh, they are uh, like uh, they are working like a normal worker, but whenever there is a chance or there is an order, they will use weapon, they will do killing और जो भी उनको वो करना है, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं जो उनके आकाओं ने उनको सौंपा है काम, वो करेंगे and then they get back to their own job. इसी तरह विमेन का इस्तेमाल, like in Jammu and Kashmir there are so many incidents when the women are being used for carrying weapon, hiding weapons and throwing grenades and uh, other activities और being uh, like uh, shield की तरह इस्तेमाल करना उनको, because this is all nexus. तो इसको कंट्रोल करने के लिए एक तो जो आम पब्लिक है उसको मेन स्ट्रीम में लाना जरूरी है, उनको एक तरह से एलिनेट करने की आवश्यकता नहीं है कि because they are part of our society. Plus जो हमारे आईज एंड ईयर्स हैं, जो हमारे सोर्सेज हैं, प्लस जो आम पब्लिक है उनको भी अपने आईज एंड ईयर्स खोलने की आवश्यकता है कि
अवेयरनेस ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं इस चीज़ को लेकर के।
हाँ, कि वो यदि कोई इस तरह का इन्वॉल्वमेंट देखते हैं इस तरह के लोगों का, those are working as a sleeping cell और they get activated at certain time and then fall back to their own job, तो these information should reach to the security forces so that action can be taken.
बिल्कुल। तो ये जो एक लगातार एक क्राइसिस है, एक सिचुएशन बनी हुई है देश में, खासकर चाहे हम हाइब्रिड मिलिटेंसी को लेकर के बात करें या महिलाओं के जो स्मगलिंग है उसको लेकर के बात करें, कई सारे फैक्टर्स हैं जो लगातार एक्टिव हैं, जिनको एड्रेस करना, जिनको पहली बात एक्नॉलेज करना फिर एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें लिटरेसी एक अहम रोल निभाती है, जो हमारा मेजर टेकअवे इस एनालिसिस और डिस्कशन से हुआ है। लिटरेसी और पॉवर्टी एलिमिनेशन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एक अहम किरदार, एक अहम रोल इसमें प्ले कर सकती है। हमारे साथ यहाँ पर सोढ़ी सर हैं, त्यागी सर हैं, इनसे लगातार हम एनालिसिस चर्चा कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं और एनालाइज कर रहे हैं उन तमाम फैक्टर्स को जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हों या जो मताधिकार का अपना इस्तेमाल करने वाले हैं लोकसभा चुनाव में, उनको मदद मिल सके ताकि वो सही फैसला ले सकें।